ठटरी बेरे सब्द का अर्थ है सत्त यथार्थ सास्वत एक दिन ठटरी सब की बर नी है और उसकी ठटरी बर चुकी जो सनातन के खिलाब देत्र बकानी की घृदने के रिवी करना जारू तो मेरे प्यारे देशवासिवो जय हिन्य जैसरियां आज आज की वीडियो में मैं पाकिष्वार धाम के पिठादेश द Mongol शास्तरी के वीडिएयो की रिव्यू करने जा रहा हूं कि इन के भुलिग करूजंगा कि इनकी मतलब परिक्षा लेन की कोशिस लेकिन ने कुछ भी सावित किया आपी तक इनका जो है जो रुतबा है भरकराइश है कि परोसा नहीं कर लेना चाहिए ठीक है यह सनातन से जुड़े हुए तो इनके साथ हमारी भावनाय वह भी जूड़ी हुई है तो भगवान ना करे कि इनको इनके नाम पर भी कुछ धबा लगे जिसे हमारी भावनाओं को चोड़ पहुंचे हमारी भावनाय आहात हो तो इसी अंतो अंतोता उनका क्या रिजल्ट आया वो भी हम लोगों ने देख लिया लेकिन मुझे नहीं लगता है और मैं यह भी नहीं चाहूंगा कि इनके साथ भी वह हो क्योंकि हमारी भावनाय है हमारे सनातन के योगियों से हमारे सनातन के प्रवक्ताओं से जुड़ी होती है तो चलữa सुरू करते हैं और देखते हैं कि इनकी बातों के अनुचार क्या यह लग रहा है कि यह सचमे समाज सिवा कर रहे हैं या पहें ला असरम में convert किया जाता है मतलब कि धर्म परिवर्थन किया जाता है क्या तो इस पर क्या खूब जवाब दिया है इनोंने आप भी देखिए conversion पर हम भरोशा नहीं करते हैं अब भाई राम जी के सरण में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या भगाया क्या आये तो राम जी ने गड़ा वो भी तो सत्रू का भाई था सारे हिंदू ये खो जाओ और पत्थर चलाने माले पे बुल्डोजर चलवाओ ऐसा हरूप इन पे लगा है अगर कोई पत्थर फेंके तो क्या करें स्वागत करें हमने सिर्फ बिनम्रता पूर्वक कहा आत्मरक्षा हमारा यह वयान पूर्टया अहिंसात्मक है इसमें हिंसा को किंचत मात्र भी जगए नहीं है हमने यह नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने यह कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डो जड़ चलवाओ भाई यह सास्त्री जी तो सायर निकले यार हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखे बहुत आसू बहुत संघर्ष आज भी संघर्ष लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिंदगी बर उस दीबाल पर टंगी चित्र की लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देगा तो वैसे सास्त्री जी अपने खाली समय का उपयोग कैसे करते हैं क्या करते हैं खाली समय में 24 घंटे में हमारे तीन या चार घंटे हैं निजी जै हम सो लें जो कर लें क्योंकि वह यहां हजारों लोग आते हैं हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे विचारें पर क्या वीद्गी अपएक्षाय लेकर कि लोग आते हैं हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ 2-3-4 घंटे जो होती हैं चार अकेले क्या सोचते हैं बाबा सनातन तो यहां पर मैं डाउट में आ गया एक तो 24 घंटे में से अराम ना करें यह तो कुछ ज्यादय हो गया है जब इनसे पूछा गया कि अंदविश्वास पैलाते हैं का करते हैं तो इस पे इनका क्या रिएक्षिन था इस देश में हली उल्ला कहके एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट लग जाना सुर्द्धा है लेकिन हनमान 40 का उपाय बताना अंदविश्वास हो गया तो चले इसी बात में मेरे पास एक वीडियो है जो मैं चला देता हूं देखो उसमें कैसा चमतकार हुआ है तो यहां पर ऐसा लगता है कि फेस पर मिटी लगी हुई है वो उसने हाथ से अपने अपने हाथ से उसको साफ कर दिया और पुरा चेरा साफ हो गया क्या बात है कैसा चमतकार है यह कुछ भी नहीं हनमान जी के पास सब कुछ लेकन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कु इला करके भी जैंगे यह तो कुछ ज्यादा ही हो गया पर ठीक है यार कहते हैं कि ज्यादा सीधा बनोगे तो ठोक दिये जाओगे थोड़ा टेड़ा वियोना बहुत जरूरी है तो वाकई में अंद विश्वास ठाइलाते हैं या फिर अंद विश्वास और विश्वास मे क्या परक होता है अंद्विश्वास विश्वास में बारीक लाएं इस बारीक लाएं देखो आप हनमान जी को मानते हैं बिल्कुल मानते हैं क्या आप सनातनी है बिल्कुल क्या आप दीपक जलाते हैं बिल्कुल जलाते हैं यह भी अंद्विश्वास तो आप करें दीपक जल यह पंदे में अगला सवाल पर यह हिंदू को क्या बता रहा है तो देखिए हिंदू के बारे में क्या बोल रहा है हिंदू का मत्रब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वह राष्ट की बात होती है और आपने अगर हिंदूस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वह हिंदूस्तानी है अगर हिंदूस्तान में रहकर हिंदूस्तानी व्यक्ति हिंद महासादर के सन्निकट रहने माला ही हिंदू राष्ट नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सबस्क्राइब करो वो जो लाल वाला बटा ने उस पर अपने जीजाजी फैक के मारो या फूपाजी मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए